नमस्कार सभी पसुपालक भाई यो को मनीस्तरड़की तरह से बहुत-बहुत सवागत है आपके अपने यूटुब चैनल पर सवागत करता हूँ आपका और जोपसुपालक भाई याद मारी इस वीडियो को पहली वार देख पार है वो आपके अपने इस चैनल को पास लगे बेल आइकन को भी प्रेस जुरूर करें तांकि आने वाली सभी नई वीडियो की नोटिफिकेसन है वो आप तक सबसे पहले पहुंच सके आज की जो ये वीडियो कवर करने के लिए पहुंचे लाबदीब भाई के फारम पर आगे की जो प्रोपर जान करी है वो सब्सक्राइब जिला बायनू पगड़ राजस्तान में बढ़ता है हनमानगर से सो किलोमेटर गंगानगर से भी सो और सूर्तगर से 20 किलोमेटर है ठीक है और अपने मोबाइल जंबर 9623-642 और आज की वीडियो में कितनी बैसे दिखा रहे हूं बिक्री वाली पांच बैस तो फार में है 20-22 बैस दिखा देंगे आज की वीडियों पांच बैसे और पांच व यह नहीं जी चार ब्याने वाली है एक ब्याई हुए ठीक स्टार्टिंग रेट स्टार्टिंग रेट बाई है 67 रुपे गर पहुंच यहां से 62 रुपे और उपर से उपर क्या रेट प्रोसेसर अगर ओफ लाइन आता है तो भई आजे सबसे बड़ी बात है हम तो यह ही कहते है कि अपनी ओफ लाइन आपके खरीदो अपने हाथों से निकाल के ले जाओ और जो भई ऑफ लाइन लेगा तो पेमट सारी कर जाए अपनी बैस चड़ा के चला जाए ठीक है जो लेगा पहले पांच जार टोकन मनी लगेगी फिर उसके बाद भाई दो टाइम मिलकिंग करवा देंगे फिर उसके बाद यहां से बैंस लोड के लोडिंग होके आएगी कोई भी भाई हाफ पेमट के लिए यह दो चार जार उपर डाल देता हूं बैंस बेज दो इसके दूसरे तीसरे दिन अबते बाद वीडियो लगती रहती है तो अगर ऐसे किसी के फ्रोड में पैसे पसा के रखेंगे तो एक बार ही करेंगे दूसरी बार नहीं होगा रात ही मैंने फेस्बूक पे वीडियो देखी है भाई वो जैपूर वालों ने जो ठकी मारी उसके जिला कंगाना गर मैं दूसरी गाई होराऊ जिला कंगाना किसी भाई की टोकन मझी है पैसे हैं मुझे फॉन कर देखें से पहले नंबर पर नीली रावी दिखा रहे हो सेकेंड टाइमर जोटी है बहुत है Craxid04 सिंक हैं सेकेंड टाइमर बियांने वाली ये ब्याने में इसके 16-16 दिन रहेंiger बाकी तीन त्रीक हो इसके दिन पूरल कर रहेंगे है ठीक है और दूद कितना तक दे दे देगी साथ टाइमर जोटी में 15 लिटर दूद था भई ठीक है पहले भी आथ में अभी 6-7 दिन का टाइम ऐसे बाकी हो सकता है 2-4 दिन उपर लेजे ठीक है अडर अभी भी काफी अच्छा लेकिन जैसे जैसे भाई त्यारी पे आएगी दो अडर और बाटो आपका बनाती है फस्ट रेमर अपनी देखी हुई है इस टाइम इस जोटी की मा ली थी ठीक है जो सेंग है वो आप देखिए बिल्कुल है जो चोटा सेंग है फेस क्वालिटी बहुत ज़्यादा अच्छी है बिल्कुल साथ आंके सपेदा दोनों या बलेक है नहीं जी बलेक है ठीक है वो आपको सामने दिखाई दे रही है पिछे वाले पेर सपेद आगे बाड़े भी सपेद है ना जी थोड़े बहुत बिल्कुल छोटे खुरा है कोई भी पक्के की समस्या नहीं आती है और बक्की जो थड़ों का साइज है वो भी काफी बड़ी ह जो भाई फिक्सी है ठीक है एक लाग पांच जार रुपे कीमत है गर पॉंच गर पॉंच की ठीक है बाक्य जो थड़ों के बीच में इस पेस है वो भी आप देकिया बिल्कुल पतली चमडी हो नहीं जी बिल्कुल पतली चमडी काफ जी लिपी जैसी कितने दिन ले और हाइट लेंद इसकी भी बढ़ी है पूरी बढ़ी है बहुत ज़दा है हाइट भी छोटी नहीं है पूरी वजंदार और जो थड़ों का साइज है वो आप देखिये में बिल्कुल जामनू जैसी जैट बलेक है इस सही है जो पूछ में बाड़ सपेद है वो आपको साम और जैसे जैसे त्यारी पे आएगी तो और भी अच्छा इस पैस और अडर देखने को मिलेगा इधर कुमाना और दूद कितना तक देदेगी बाइं मालिक ने बताया कि फर्स टाइम में 14-14 लीटर दूद था ठीक है संबाल अच्छी थी माड़ी तो नीट थी उसकी क्यार अच्छी है उसकी पास भी तो अब की बार कितना तक देदेगी उमीद है जोटी देदेगी 16 लीटर दूद थीक है 16 लीटर तक दूद देदेगी हाइट लेंथ वजन इतनी लंबी जड़ को देखके 20 किलो बॉल दो बैस ओड़ती आगे से लेके पिछे तक पूरा लंबा पूरा आगे से लेकर पिछे तक आभी भी जैसे जैसे त्यारी पे आएगी अभी दस दिन का टाइम वैसे बाकि हो सकता है वही दो चार दिन उपर भी ले जाए या दो तिन दिन पहले भी आजे चे तारीक के लगवग इसका टाइम पूरा होता है और रेट कीमत बाइस की एक लाग पांच या रुपए गर पहुंच की है और इससे आगे तीसरे नंबर पर एक छोटे सींग की जोटी दिखा रहे हैं फर्स टाइमर जोटी भाई ब्याने वाली है ठीक है दिन इसके दस तारीकों पूरे हो जाएंगे ठीक है दस तारीकों समय पूरा है हाइट लें अराम से खुली-खुली जोटी की आइट है और फिर क्वाल्टी बहुत ज़्यादा जोटी में सही है पूरी वदंदार है बारी पेट उठा फर्स टाइम यह फर्स टाइमर है रजी ऐसे नहीं की पेट छोड़ दिया हो या कुछ कर दिया हो फर्स टाइमर में बिल्कुल प अर दूद कितना तक देदेगी पहले ही इसकी मां भई अपने फर्म से सेल होके गई है ठीक है लगबग डेड में इन्ने की भी आई थी जब इसकी कटड़ी उतार ली थी इन्होंने यह उसके पीछे कटड़ी थी ठीक है तो वो उसको बैठापी मार के दूद निकाल लेते बाइस लिटर दूद दो टाइम मेंन के गाजियाबाद के सुदाम भाई ने ली थी भाई आज वी इसके फर्म में है बैस वो तो उमीद है जोटी देदेगी 15-16 लीटर पर लेतो बाई 15-16 लीटर की नसे उसे बहुत अच्छी जोटी गए और फिर अटर भी बिलकुल पतल अगर कोई वाई यहां से खरीदेगा तो पांच अरुबे लेस हो जायेगा और इससे आगे चोटे नंबर पर छोटे से अचेंड डामर जोटी है अभी अपने फार्म में आई है ठीक है आपके सामने आगे उतरी है यह भी बिद्याने वाली यह ठीक है कितने दिन लेरी इस 12-13 तारी को भाई दिन पूरी हो जाएंगे ठीक है 12-13 दिन कसमा यह भी बाकी है जी और जो अडर का साइज है वो आप देखे आपके सामने जेसे जेसे तैरी पे आईगी तो आप को अटरवेस से ग्रौथ होना दिखाई देगा तो दूद की कितनी पूरी बाकी होड़ा है 13-14 लेटर दूद जो खरा था ठीक है अब सैकेंड टाइम में ब्याने वाली है भाई देखो 14 देदे 15 देदे 16 देदे और रेट इसका कीमत भाई इसकी रहेगी एक लाग गर पोंच की ठीक है एक लाग रुपे गर पोंच तक का रेट है सिंग भी बिल्कुल छोटा और इससे आगे एक और जोटी दिखा रहे हो सैकेंड टाइमर है भाई अपने गाम से घ्रेदी है पकास्तकार आदमी का था कोई ठीक है उससे लिए कल ही भाई अपने फारम पी आई है ठीक है कल ही आई है और बियाई कब की है बियाई को भाई इसको अचोटा दिन है दिल्कुल गरीव गर में थी कास्तकार आदमी था दूद देदे की जोटी बारा किलो राम से ठीक है बारा लीटर तक दूद चमता रेने वाड़ी है और बच्चा साथ में क्या है कटडा है ठीक है साथ में कटडा और कीमत इसकी कीमत इसकी गर पहुंच की रहेगी 62,000 रुपे ठीक है 62,000 गर पहुंच तक का रेट है सींग भी आप देखिए चोटा सींग है बियाई कितने दिन की बताई है बियाई को चोथा दिन है जी तीसरा पता नहीं चोथा दिन है ठीक है तीन चार दिन की बियाई है